हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ की हिंदी की बुक से Bal Govind Bhagat के प्रश्न उत्तर। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, प्रश्न उत्तर को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो प्रश्न है वो है खेती बाड़ी से जुड़े गृहस्थ Bal Govind Bhagat अपनी किन चारित्रिक विशेषताओं के कारण साधु कहलाते थे? यानी Bal Govind Bhagat में ऐसी कौन सी विशेषता थी जिससे कि वो साधु कहलाते थे? तो यहाँ पर आंसर लिखा है, वास्तव में खेती बाड़ी से जुड़े गृहस्थ Bal Govind Bhagat का आचरण साधु जैसा था, यानी कि वो उनका जो आचरण था वो साधु के जैसा था। वे सदैव सत्य बोलते थे, हमेशा वो सच बोलते थे, असत्य का विरोध करते थे, वो हमेशा ही झूठ का विरोध करते थे, उसे झूठ को पसंद नहीं करते थे। उनमें लालच बिल्कुल भी नहीं था। बिना पूछे किसी की वस्तु यानी बिना पूछे किसी की भी चीज़ का उपयोग नहीं करते थे, यानी इस्तेमाल नहीं करते थे। साधुओं की तरह अत्यंत कम कपड़ों में रहते थे। जिस तरह से साधु रहते हैं बहुत ही कम कपड़ों में रहते हैं साधु, ठीक उसी तरह से Bal Govind Bhagat भी कम कपड़ों में रहते थे और व्यर्थ में किसी से नहीं झगड़ते थे और बेकार में किसी से भी लड़ाई झगड़ा वो नहीं करते थे। कबीर के गीतों को गाते और उनके आदेशों पर चलते थे और वो कबीर के गीतों को ही गाते रहते थे और जैसा कबीर का आदेश था वैसे ही उन आदेशों पर वो चलते रहते थे। सारी उपज कबीर पंथी मठ में चढ़ा आते थे और उनके खेत में जितनी भी उपज हुआ हुआ करती थी वो सारी के सारी उपज कबीर पंथी मठ में चढ़ा आते थे और जो प्रसाद के रूप में मिलता, जो प्रसाद स्वरूप मिलता, उसे परिवार का पोषण करते थे। और जो कबीर पंथी मठ से जो भी प्रसाद के रूप में उन्हें मिलता था तो वो उससे ही अपना पोषण करते थे, अपने परिवार का पोषण करते थे, भरण पोषण करते थे। अतः सही मायनों में उनका चरित्र साधुओं के समान था, जिससे वो साधु कहलाते थे। तो इसलिए यहाँ लिखा है कि अतः सही मायनों में उनका चरित्र साधुओं जैसा था, जिस तरह से साधु रहते थे वो भी उसी तरह से रहते थे, इसलिए वो साधु कहलाते थे। प्रश्न टू, भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? पुत्र वधु मतलब बेटे की वाइफ। तो भगत की जो बहू थी यानी बेटी की जो वाइफ थी, पुत्र वधु थी, उन्हें वो अकेला क्यों नहीं छोड़ना चाहती है थी? यहाँ आंसर लिखा है कि भगत की जो पुत्र वधु थी, बहू थी, उन्हें अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि भगत के बुढ़ापे का सिर्फ वही एकमात्र सहारा थी। पुत्र के बाद सिर्फ पुत्र वधु ही थी जो भगत की देखभाल कर सकती थी। उसके चले जाने के बाद भगत की देखभाल करने वाला और कोई नहीं था। अब पुत्र वधु भी अगर चली जाती तो भगत की देखभाल कोई नहीं करता, इसलिए यहाँ पर लिखा है कि जो भगत की पुत्र वधु थी वो उन्हें अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। प्रश्न थ्री, भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएं किस तरह व्यक्त की? अब जब भगत के बेटे की मृत्यु हुई तो उस पर भगत ने किस तरह से अपने फीलिंग्स को जाहिर किया? तो इसका आंसर यहाँ पर है, बेटे की मृत्यु पर भगत ने पुत्र के शरीर को एक चटाई पर लिटा दिया।
उसे सफ़ेद चादर से ढक दिया तथा वे कबीर के भक्ति गीत गाकर अपनी भावनाएं व्यक्त करने के लगे। भगत ने अपने पुत्र वधू से कहा कि ये रोने का नहीं बल्कि उत्सव मनाने का समय है। विरहिणी आत्मा अपने प्रियतम परमात्मा के पास चली गई है, यानी जो आत्मा है वो अपने ईश्वर से जाकर मिल गई है। उन दोनों के मिलन से बड़ा आनंद और कुछ नहीं हो सकता। अब वो अपने पुत्र वधू से कहते हैं कि ईश्वर और आत्मा का जब मिलन होता है तो इससे बड़ा, इससे बड़ी खुशी की बात और कुछ नहीं हो सकती। इस प्रकार भगत ने शरीर की नश्वरता और आत्मा की अमरता का भाव व्यक्त किया और इस तरह से भगत ने शरीर की नश्वरता यानी शरीर तो मिट सकता है लेकिन आत्मा क्या है, आत्मा अमर रहती है। तो इस तरह से वो अपने दिल के भाव को व्यक्त करते हैं। प्रश्न फोर, भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा का अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए। इसका आंसर है Bal Govind Bhagat एक गृहस्थ थे, यानी वो घर के कामों से जुड़े हुए थे, लेकिन उनमें साधु सन्यासियों के गुण भी थे। वे अपने किसी काम के लिए दूसरों को कष्ट नहीं देना चाहते थे। बिना अनुमति के यानी बिना परमिशन के किसी की वस्तु को हाथ नहीं लगाते थे। कबीर के आदर्शों का पालन करते थे। जिस तरह से कबीर कहते थे उसी के आदर्शों का वो पालन करते थे। सर्दियों में भी अंधेरा रहते ही पैदल जाकर गंगा स्नान करके आते थे तथा भजन गाते थे। वेशभूषा से भगत साधु थे, यानी उनका पहनावा ऐसा था जैसे कि कोई साधु पहनते थे। इनके मुख पर सफ़ेद दाढ़ी तथा सिर पर सफ़ेद बाल थे। गले में तुलसी के जड़ की माला पहनते थे। सिर पर कबीर पंथियों की तरह टोपी पहनते थे। शरीर पर कपड़े बस नाम मात्र के थे। सर्दियों के मौसम में बस एक काला कंबल ओढ़ लेते थे तथा मधुर स्वर में यानी मीठी आवाज़ में वो भजन गाते फिरते थे। प्रश्न फाइव, Bal Govind Bhagat की दिनचर्या यानी उनकी जो रूटीन थी लोगों के अचरज का कारण क्यों थी, लोग क्यों हैरान थे उनके रूटीन को देखकर? तो इसका आंसर है Bal Govind Bhagat की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण इसलिए बन गई थी क्योंकि वे जीवन के सिद्धांतों और आदर्शों का अत्यंत गहराई से पालन करते हुए उन्हें अपने आचरण में उतारते थे। वृद्ध होते हुए भी उनकी स्फूर्ति में यानी जो एक्टिवनेस थी उसमें उसमें कोई कमी नहीं थी। सर्दी के मौसम में भी भरे बादलों वाले भादों की आधी रात में भी वे भोर में यानी सुबह सुबह ही सबसे पहले उठकर गांव से दो मील दूर स्थित गंगा स्नान करने जाते थे। खेतों में अकेले ही खेती करते तथा गीत गाते रहते। विपरीत परिस्थिति में यानी जब अपोजिट सिचुएशन होती थी तो उनके बाद भी उनकी दिनचर्या में कोई परिवर्तन नहीं आता था। यानी जैसा भी मौसम हो, कोई भी बात हो, तो उनकी जो दिनचर्या थी, उनकी जो रूटीन थी, उसमें कोई बदलाव नहीं होती थी। एक वृद्ध में अपने कार्य के प्रति इतनी सजगता को देखकर लोग दंग रह जाते थे। पाठ के आधार पर Bal Govind Bhagat के मधुर गायन की विशेषताएं लिखें। तो इसका आंसर है भगत जी कबीर के गीत गाते थे। वे बहुत मस्ती से गाया करते थे। कबीर के पद उनके कंठ से निकलकर सजीव होते थे। उनका स्वर बहुत मधुर था, बहुत मीठा था। उनके गीत सुनकर लोग मंत्रमुग्ध हो जाते थे, यानी बहुत अट्रैक्ट हो जाते थे उनके गीतों को सुनकर। औरतें उस गीत को गुनगुनाने लगती थीं। उनके गीत का मनमोहक प्रभाव सारे वातावरण में छाता था।
प्रश्न सेवन, कुछ मार्मिक प्रसंगों के आधार पर यह दिखाई देता है कि Bal Govind Bhagat प्रचलित सामाजिक मान्यताओं को नहीं मानते थे, यानी जो समाज में जो मान्यता थी उसको भगत नहीं मानते थे। पाठ के आधार पर उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए, यानी कौन-कौन सी बातों को वो नहीं मानते थे उनका उल्लेख करना है। तो यहाँ आंसर है, कुछ ऐसे मार्मिक प्रसंग है जिनके आधार पर यह कहा जा सकता है कि Bal Govind Bhagat उन प्रचलित सामाजिक मान्यताओं को नहीं मानते थे जो विवेक की कसौटी पर खरी नहीं उतरती। उदाहरण स्वरूप, उदाहरण के तौर पर सबसे पहला है, Bal Govind Bhagat के पुत्र की मृत्यु हो गई तो उन्होंने सामाजिक परंपराओं के अनुरूप अपने पुत्र का क्रियाक्रम नहीं किया, यानी कि पुत्र का क्रियाक्रम किसे करना था, पिता को, लेकिन उन्होंने खुद क्रियाक्रम नहीं किया। उन्होंने कोई तूल न करते हुए बिना कर्मकांड के श्राद्ध संस्कार कर दिया। सामाजिक मान्यता है कि मृत शरीर को मुखाग्नि पुरुष वर्ग के हाथों में दी जाती है, परंतु भगत ने अपने पुत्र को मुखाग्नि अपने पुत्र वधू से ही दिलाई। नेक्स्ट है, हमारे समाज में विधवा विवाह को मान्यता नहीं दी गई है, परंतु भगत ने अपनी पुत्र वधू को पुनर्विवाह करने का आदेश दे दिया, यानी कि वो दोबारा से शादी कर सकती है, ऐसा उन्होंने आदेश दे दिया। नेक्स्ट है, अन्य साधुओं की तरह भिक्षा मांगकर खाने के विरोधी थे, यानी जिस तरह से दूसरे साधु भिक्षा मांगकर खाते थे उस तरह से भगत नहीं थे, वो खुद काम करते थे और उसके बाद वो खाते थे। प्रश्न आठ, धान की रोपाई के समय समूचे माहौल को भगत के स्वर लहरियाँ, यानी जब वो गाते थे, किस तरह चमक चमत्कृत कर देती थी, उस माहौल का शब्द चित्रण शब्द चित्र प्रस्तुत करें। तो इसका आंसर है, धान की रोपाई के समय समूचे माहौल को भगत जी के स्वर लहरियाँ चमत्कृत कर देती थी, चमत्कार से भर देती थी। आषाढ़ की रिमझिम बारिश जब होती थी तो उसमें समूचा गांव खेतों में उमड़ पड़ता, यानी खेती बाड़ी का काम चलता, कहीं हल चलते और कहीं धान की रोपाई हो रही होती। धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे होते, औरतें कलेवा लेकर यानी नाश्ता लेकर खेतों की मुंडेर पर बैठ जाती, बैठ खेतों की मुंडेर पर बैठती, चारों ओर ठंडी हवा चल रही होती। ऐसे समय में Bal Govind Bhagat की स्वरों की झनकार सबके कानों में सुनाई देती। Bal Govind Bhagat समूचे शरीर पर कीचड़ से लिथड़े अपने खेतों में धान की रोपाई करते हुए ऊंचे स्वर में गीत गाते। सभी बच्चे खेलते हुए झूम उठते, औरतें उसी गीत को गुनगुनाने लगती तथा हलवाओं के पैर ताल से उठने लगते। रोपनी करने वालों की अंगुलियां एक अजीब क्रम में संगीत के जादू से तेज चलने लगती थीं। नेक्स्ट प्रश्न है, पाठ के आधार पर बताएं कि Bal Govind Bhagat की कबीर पर श्रद्धा किन किन रूपों में प्रकट हुई है। Bal Govind Bhagat कबीर पर बहुत ज़्यादा श्रद्धा रखते थे, तो वो किन रूपों में प्रकट हुई है? तो इसका आंसर है, प्रस्तुत पाठ के आधार पर यह कहा जा सकता है कि Bal Govind Bhagat के मन में कबीर के प्रति सच्ची श्रद्धा की भावना थी। Bal Govind Bhagat ने गृहस्थ रहते हुए साधु जैसा जीवन यापन किया, यानी उनका घर के काम करते हुए, उन्होंने घर संभालते हुए, उन्होंने अपना ज़िंदगी, अपनी ज़िंदगी साधु जैसा उन्होंने व्यतीत किया। कबीर पंथियों के समान परमात्मा को साहब मानकर हर वस्तु को साहब ही माना। कबीर पंथियों जैसा संत स्वभाव, वेशभूषा, काली कमली धारण करना। काली कमली मतलब जो काला कंबल होता है, कमली मतलब कंबल हो, तो काली कमली धारण करना आदि विशेषताएं भगत जी की कबीर के प्रति श्रद्धा व्यक्त करती है। बालगोबिन भगत के मन में कबीर जी द्वारा चलाए गए कबीर पंथ, आडंबरों का विरोध, परमात्मा का कण कण में विद्यमान मानना, मनुष्य को परमात्मा का अंश होना, संत स्वभाव धारण करना आदि रूपों में श्रद्धा व्यक्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी दृष्टि में भगत की कबीर पर अगाध श्रद्धा के क्या कारण रहे होंगे? तो इसका आंसर है, हमारी दृष्टि में भगत जी के कबीर के प्रति अगाध श्रद्धा का कारण कबीर पंथ के श्रेष्ठ सिद्धांत रहे होंगे। कबीर पंथ भक्ति काल का श्रेष्ठ पंथ था। गृहस्थ धर्म का निर्वाह करते हुए साधु स्वभाव धारण करना सहज मार्ग है, जिसे प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में अपना सकता है। भगत जी भी परिवार का पालन पोषण करते हुए सरल सहज आडंबर रहित भक्ति मार्ग का अनुकरण करने में स्वयं को समर्थ मानते होंगे, तभी उन्होंने इस पंथ को अपने जीवन में अपनाया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव का सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश आषाढ़ पड़ते ही उल्लास से क्यों भर जाता है? तो इसका आंसर है, गांव का सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश आषाढ़ चढ़ते ही उल्लास से भर जाता है, क्योंकि आषाढ़ का महीना धान की रोपाई का महीना होता है। सभी ग्रामीण घर से निकल अपने अपने खेतों में धान की रोपाई में जुट जाते हैं। आषाढ़ के महीने में वर्षा की रिमझिम में सभी का मन आनंदित होता है। बच्चों का पतंग उड़ाना, स्त्रियों का झूला झूलना, चारों ओर हंसी मजाक एवं गीतों की धुन ग्रामीण वातावरण को उल्लासमय बना देती है। प्रश्न ट्वेल्व, ऊपर की तस्वीर से ये नहीं माना जाए कि बालगोबिन भगत साधु थे। क्या साधु की पहचान पहनावे के आधार पर की जानी चाहिए? आप किन आधारों पर ये सुनिश्चित करेंगे कि अमुक व्यक्ति साधु है? तो इसका आंसर है नहीं, साधु की पहचान केवल पहनावे से ही नहीं की जा सकती, क्योंकि वेशभूषा से साधु होते हुए भी कोई सन्यासी व्यवहार से साधु धर्म का निर्वाह नहीं कर सकता। यानी सिर्फ साधु की वेशभूषा पहन लेने से वो वैसा व्यवहार नहीं कर सकता जैसा साधु करते हैं। तो व्यक्ति के मन का साधु सरल स्वभाव ही मनुष्य को सच्चा साधु बनाता है। यानी किसी व्यक्ति का जो मन होता है, अगर वो साधु जैसा हो, सरल स्वभाव का हो, तो ही वो मनुष्य को सच्चा साधु बनाता है। हम किसी भी व्यक्ति के कर्मों, वाणी तथा आचरण से ये सुनिश्चित करेंगे कि अमुक व्यक्ति साधु है या नहीं। यानी किसी की वेशभूषा से हम ये नहीं कह सकते कि वो साधु है, बल्कि उसके कर्म से, उसकी वाणी से, उसके आचरण से हम ये कह सकते हैं कि वो व्यक्ति व्यक्ति साधु है या नहीं। प्रश्न थर्टीन, मोह और प्रेम में अंतर होता है। भगत के जीवन की किस घटना के आधार पर इस कथन का सच सिद्ध होंगे। तो इसका आंसर है मोह और प्रेम में अंतर होता है। भगत जी के जीवन की घटना पुत्र के मृत्यु के आधार पर यह कथन सच सिद्ध होता है। मोह सांसारिक है लेकिन प्रेम अलौकिक है। पुत्र के प्रति मोह की भावना ही Bal Govind Bhagat को उसके मंद बुद्धि होने पर उस पर तरस कर उसके परिवार के भरण पोषण का दायित्व निभाने के लिए विवश करती है। यानी कि पुत्र तो मंद बुद्धि था और इसी वजह से जो Bal Govind Bhagat है वो खुद ही भरण पोषण का काम किया करते थे। इसी पुत्र मोह के वशीभूत भगत जी उसके परिवार के कर्तव्यों का निर्वाह करते दिखाई देते हैं। भगत जी के मन में परमात्मा के प्रति प्रेम की भावना थी। परमात्मा प्रेम पुत्र मोह से उत्तम है, इसलिए पुत्र की मृत्यु के बाद भगत जी रोने की बजाय गीत गाकर उत्सव मनाते हैं। उनका मानना है कि विरहिणी आत्मा अपने प्रेमी परमात्मा से मिल चुकी है, अतः आत्मा की इस चरमावस्था पर आनंद मनाना चाहिए। Bal Govind Bhagat मोह के बंधन Bal Govind Bhagat मोह को बंधन मानते हैं, जबकि प्रेम इसके विपरीत बंधन से मुक्ति है। तो ये थे Bal Govind Bhagat के प्रश्न उत्तर। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है और इसके बाद आप इसे कंप्लीट करेंगे अपने एग्ज़ाम्स के लिए। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.